ये है 2022 की New model Bajaj की Pulsar NS 125 अब नए अपडेट फीचर्स के साथ NS 125 total चार कलर में आती है। कीमत की बात करें तो इस बाइक की ऑन रोड कीमत है एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ इक्यासी रुपये। ROLTA Bajaj Vip Road Kolkata में। इस बाइक में क्या क्या नए फीचर्स मिलते हैं, mileage क्या है, सभी मॉडल की price क्या है, जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले फ्रंट लुक की बात करें तो यहाँ पर आपको छोटा सा विंडशील्ड मिलता है ग्लॉसी फिनिश के साथ, नीचे bajaj का लोगो, साइड में आपको मैट फिनिश मिल जाती है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो हेलोजन यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं और वाइजर के साइड में आपको थोड़ी सी ग्लॉसी फिनिश के यहाँ पर आपको स्टिकर वर्क देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं इस बाइक के यहाँ से इंजन को स्टार्ट कर लेता हूँ। इसकी हेडलाइट सेक्शन की बात करें तो इस बाइक में आपको मल्टी रिफ्लेक्टर हेलोजन हेडलाइट का यहाँ पर आपको सेटअप मिल जाता है, जिसके नीचे में देखते हैं तो यहाँ पर आपको एन एस टू हंड्रेड की तरह यहाँ पर आपको दो छोटे से पायलट लैम्प दिए गए हैं, जिसमें आपको लो बीम और हाई बीम का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस बाइक का जो आगे वाला मडगार्ड है उसके ऊपर आपको थोड़ी सी कार्बन की टच की यहाँ पर आपको फिनिशिंग देखने को मिलती है, जो कि इसके लुक को काफ़ी प्रीमियम भी बनाती है। दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर और 240 एम एम डायमीटर की डिस्क मिल जाती है। इसमें आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। अस्सी सौ सत्रह के यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। सत्रह इंच के grey colour के एलोबिल और एलोबिल के ऊपर आपको व्हाइट कलर की स्ट्रिप मिलती है, जिससे इसका लुक भी काफ़ी अच्छा लगता है। और टेलीस्कोपिक टाइप के फ्रंट में सस्पेंशन दिए। N S one twenty five bike की जो साइड प्रोफाइल है वो यहाँ पर थोड़ी सी स्पोर्ट्स नेकेड लुक में इसको डिजाइन किया है, जबकि नॉर्मल पल्सर जो है यहाँ पर आपको थोड़ी सी बल्की और हैवी लुक में देखने को मिल जाती है। दोनों बाइकों में ज़मीन से आसमान का फ़र्क दिया गया। यहाँ पर आपको 125 का स्टिकर मिल जाता है। एयर पासिंग के लिए थोड़ी सी यहाँ पर आपको स्पेस दी गई है, जो कि इसके लुक को काफ़ी स्पोर्टी बनाती है। यहाँ पर आपको टैंक पैड मिल जाता है, जिसमें रबड़ की ग्रिपिंग का इस्तेमाल किया गया है। ऊपर में आपको पल्सर का थ्री डी के साथ बैजिंग मिल जाती है, जो कि इसके लुक को काफ़ी प्रीमियम बनाती है। फुली फाइबर बॉडी मिलती है। इस बाइक में आपको 12 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है और यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक के कैप को देख सकते हैं। performance की बात करें तो ये बाइक 0 से 40 की स्पीड में जाने पर 3.28 सेकंड का समय लेती है और mileage की बात करें तो 56 के एम पी एल का इस बाइक में आपको आसानी से mileage मिल जाता है अगर आप इस बाइक को 40 से 50 की स्पीड में मेंटेन करके चलाते हैं। सेमी डिजिटल मीटर कंसोल दिया है, जिसके नीचे में आपको दो बटन मिलती हैं और यहाँ पर आपको Bajaj, engine malfunction, headlight, low battery और यहाँ पर आपको गियर न्यूट्रल और टर्न इंडिकेटर की यहाँ पर आपको इंडिकेशन की वार्निंग दी गई है। इसका जो आरपीएम मीटर है वो यहाँ पर एनालॉग में दिया गया है और यहाँ पर आपको साइड में मिलता है एक फ्यूल गेज, यहाँ पर आपको डिजिटल क्लॉक और साइड स्टैंड की वार्निंग मिलती है, स्पीडोमीटर मिल जाता है, ओडोमीटर और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर मिल जाता है। इसमें आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर जैसे फीचर्स नहीं मिलते हैं, जो कि कंपनी को इसमें अपडेट करने चाहिए। ऊपर में आपको आरपीएम लिमिट की एक इंडिकेशन की लाइट मिलती है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का हैंडल मिलता है।
साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ यूनिक और स्टाइलिश टाइप के यहाँ पर आपको साइड मिरर, यहाँ पर आपको passing switch, upper dipper, indicator और हॉर्न का स्विच मिलता है यहाँ पर आपको। और यहाँ पर आपको बार एंड भी मिल जाते हैं। दूसरी साइड में आपको इंजन किल का यहाँ पर आपको रेड कलर का स्विच और नीचे आपको सेल्फ स्टार्ट का बटन मिल जाता है। अब मैं आपको इसके इंजन के और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को चेकआउट करा देता हूँ। तो दोस्तों आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा नॉर्मल pulsar bike के मुकाबले, आप कमेंट करके बता सकते हैं। इस बाइक के सीट कंफर्ट की बात करें तो लॉन्ग रूट पर चलाने के लिए इस बाइक का जो सीट कंफर्ट है वो यहाँ पर आपको पिलियन और राइडर के लिए काफ़ी अच्छा मिल जाता है। पीछे वाली पिलियन की जो सीट है वो थोड़ी सी ऊपर हाइट में मिलती है। यहाँ पर आपको 805 mm की सीट हाइट मिल जाती है। ns 125 का स्टिकर मिलता है। रेड कलर की यहाँ पर आपको स्टिकरिंग मिल जाती है। साइड बॉडी पैनल के सेंटर में आपको एक थोड़ी सी जाली मिलती है एयर पासिंग के लिए। सबसे अच्छी बात कि इस बाइक में आपको किक स्टार्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। DTSI की यहाँ पर आपको ट्विन स्पार्क के साथ बैजिंग मिलती है। यहाँ पर आपको oil filter, engine oil quality को यहाँ से चेक कर सकते हैं। इस बाइक का जो इंजन काउल है वो यहाँ पर आपको फाइबर बॉडी प्लास्टिक का दिया गया। यहाँ पर आपको एक कैटेलिटिक कन्वर्टर और नीचे में आपको एक सिंगल हॉर्न और यहाँ पर एक ऑक्सीजन सेंसर है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो 124.4 सीसी का air cooled four stroke SOHC two valve DTSI BS6 compliant engine दिया है, जो देता है 11.99 PS की पावर 8500 RPM पर और 11 NM का टॉर्क जनरेट करता है 7000 RPM पर। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है, जिसमें आपको 179 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। यहाँ पर आपको ब्रेक पैड। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप इस बाइक को किक से स्टार्ट करना चाहते हैं तो किक से स्टार्ट करने के लिए आपको ऊपर वाला जो इसका राइडर वाला जो फुटरेस्ट है उसको ऊपर करना पड़ेगा। उसको ऊपर करने के बाद इसमें आप किक लगाते हैं तो जो फुटरेस्ट है वो इसमें नहीं अड़ेगा, जिससे आप इस बाइक को आसानी से स्टार्ट कर पाएंगे। अब बात करें इस बाइक के रियर पोर्शन की तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का रियर वाला फुटरेस्ट का एक एरिया मिलता है। इसके रियर में आपको मोनोशॉक्स टाइप का एडजस्टेबल सस्पेंशन मिल जाता है, जिसको आप अपनी वेट और डिमांड के अनुसार एडजस्टमेंट कर पाएंगे। और यहाँ से आप इसके पीछे वाले टायर हगर को देख सकते हैं और पीछे वाला जो टायर हगर है वो यहाँ पर काफ़ी स्पोर्टी और लुक में इसको डिजाइन किया गया है। इसके रियर में 130 mm की यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक मिल जाती है और इसमें आपको ओनली सिंगल डिस्क का ही ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आपको 17 इंच के एलॉय व्हील मिल जाते हैं। टायर के साइज की बात करें तो 190 17 के यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, जो कि पीछे वाला जो टायर है वो थोड़ा सा यहाँ पर स्पोर्टी दिया गया है। रियर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको दो स्प्लिट टाइप के ग्रैब रेल मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको थोड़ी सी स्टिकरिंग मिलती है। इस बाइक की जो टेल लाइट है वो यहाँ पर आपको स्प्लिट में मिलती है, जो कि फुली एलईडी सेटअप के साथ है। दोनों तरफ आपको थोड़े से फ्लेक्सिबल इंडिकेटर, नीचे में आपको रिफ्लेक्टर और यहाँ से आप इसके टायर हगर को देख सकते हैं। इसकी Top Speed की बात करें तो इस बाइक में 110।
10 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास Top Speed मिल जाती है। यहाँ पर आपको पेट्रोल टी का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से आप इसकी पेट्रोल को ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसमें आपको एफ आई सिस्टम नहीं मिलता है। यहाँ पर क्रैश गार्ड और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं। यहाँ पर कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड। इस बाइक का जो चेन सेट कवर है वो यहाँ पर आपको सिंगल पीस के साथ मिलता है, जो कि एक फाइबर के पार्ट्स के साथ अटैच है। अगर आप इस बाइक को सिंगल चलाते हैं तो आगे वाले टायर में आपको 25 पॉइंट और पीछे में आपको 28 पॉइंट हवा रखनी है। डबल चलाने पर आपको इसके आगे में 25 और पीछे वाले में 32 पॉइंट हवा रखनी है। ये आपको सबसे बड़ा ध्यान देना है बाइक को चलाते समय। इस बाइक में आपको पांच गियर का मैनुअल सेटअप मिलता है, जैसा कि इसमें पांच गियर दिए गए हैं। सबसे बड़े अपडेट की बात करें तो इसके साइड स्टैंड के ऊपर आपको इंजन कट ऑफ का सेंसर मिल जाता है। तो अब बात करें एनएस सीरीज के सभी बाइक के प्राइस के बारे में, तो Pulsar NS 125 on road कीमत है एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ इक्यासी रुपये और Pulsar NS 160 on road कीमत है एक लाख बावन हज़ार एक सौ बत्तीस रुपये और पल्सर एन एस 200 की ऑन रोड कीमत है एक लाख सत्तर हज़ार छः सौ सत्ताईस रुपये। ROLTA Bajaj VIP road Kolkata showroom में। अगर आप bajaj का कोई भी प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। अपनी सिटी की ऑन रोड कीमत जानने के लिए अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। Thank you दोस्तों।